तो हेलो एवरीवन, तो UPSC CAPF AC 2023 का ऑफिशियल नोटिफिकेशन यूपीएससी की तरफ से रिलीज़ किया जा चुका है। आज है ट्वेंटी सिक्स अप्रैल और आज कोई आपका नोटिफिकेशन आना था, तो टाइम पे आपका नोटिफिकेशन रिलीज़ हो चुका है। इस वीडियो में पहले डिस्कस करेंगे इंपॉर्टेंट चीज़ों के रिगार्डिंग, जैसे कि लास्ट डेट हो गया, बाकी क्या फाइनल अपीयरिंग के जो स्टूडेंट्स हैं वो अप्लाई कर सकते हैं इसमें कि नहीं, एज लिमिट क्या है, कितनी नंबर ऑफ वैकेंसीज़ हैं, वो सारे डिस्कस करेंगे। और आपको पता होना चाहिए कि पेपर वन का आप लोगों का जो बैच है वो स्टार्ट होने वाला है फ्रॉम the first मे, जो कि कंबाइंड सी डी एस और सी ए पी एफ का होगा। बाकी सारी चीज़ें मैंने बैच के रिगार्डिंग पिछले वीडियो में बताई हैं, तो एक बार उसको देख लीजिएगा जो भी aspirants C A P F A C twenty twenty three preparation के लिए सीरियस हैं। बाकी जो पेपर टू का जो इतना भी प्रिपरेशन होगा वो फ्री में यूट्यूब पर ही होगा, जिसका वो स्टार्ट हो चुका है। विजन I S के हम लोग मंथली मैगजीन से स्टार्ट किया, बाकी सारी चीज़ें आप वीडियोज़ में जाके देख सकते हो। यहाँ पे मैं उतना ज़्यादा डिस्कस नहीं करूँगा उन चीज़ों को, तो वीडियोज़ आप चेकआउट कर सकते हो। और मैंने अपना भी एक साथ ही साथ एक्सपीरियंस शेयर किया है कि क्या मिस्टेक्स मैंने किया या फिर क्या सही चीज़ें किया जिसकी वजह से मैं इसका एग्ज़ाम, रिटन एग्ज़ाम क्वालिफाई कर पाया। तो वो सारी चीज़ें आप जाके ज़रूर देखिएगा, because ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि यूपीएससी ने तो टाइम पे नोटिफिकेशन रिलीज़ कर दिया, लेकिन आप भी अपने टाइम पे सही टाइम पे एक्टिवेट हो जाएँ, because अभी अगर हम देखें तो तीन महीने आपके प्रिपरेशन के लिए, आपका एग्ज़ाम जो है वो सिक्स अगस्त को है, तो अभी से अगर देखें तो आपके पास मई है, जून है, जुलाई है, because अगस्त में तो कोई बिल्कुल भी टाइम नहीं है, तो आपके पास यही तीन महीने है। आप जितना प्रिपरेशन करेंगे वही डिटरमाइन करेगा। क्यों? क्योंकि तीन महीने ना तो बहुत कम है ना बहुत ज़्यादा है, ये एम्पल अमाउंट ऑफ टाइम है। ठीक है, मैंने भी खुद तीन महीने में एग्ज़ाम क्रैक किया था, तो बिल्कुल पॉसिबल है। बार बार उस चीज़ को रिपीट करता हूँ, ठीक है, ताकि आप लोग को ये ना लगे कि वो इम्पॉसिबल टाइप है। तो यहाँ पे सबसे पहले तो आपको ऑनलाइन अप्लाई करना पड़ेगा ऑफिशियल वेबसाइट से, ठीक है, और <clears throat> सॉरी, बाकी इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। बाकी ये सारी चीज़ें आपको पता होंगी यार, Aadhaar card, voter card, PAN card, ये सब कुछ होना चाहिए। पेनल्टी फॉर रॉन्ग आंसर किस तरह से वो मार्किंग स्कीम है वो यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। और ऑनलाइन मुझे पता होगा इस कि सभी लोगों को ये पेपर के बारे में पता होगा कि भाई इसमें दो पेपर होते हैं, पेपर वन और पेपर टू। पेपर वन में आपके टू फिफ्टी क्वेश्चंस आते हैं, सॉरी वन ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस आते हैं टू फिफ्टी मार्क्स के, और पेपर टू होता है आपका दो सौ नंबर का, ठीक है। तो वो हो गया आपका ढाई सौ नंबर का और ये हो गया दो सौ नंबर का, और प्लस फिर आपका बाद में इंटरव्यू होगा डेढ़ सौ नंबर का। तो यहाँ पे अब इंपॉर्टेंट है इसकी नंबर ऑफ वैकेंसीज़। देखिए वैकेंसीज़ कितनी हैं, तीन सौ बाईस। मैंने आपसे पहले भी बोला था कि नंबर ऑफ वैकेंसीज़ इस बार ज़्यादा आएंगी, और ये दो हज़ार उन्नीस के बाद इतनी ज़्यादा वैकेंसीज़ निकली हैं। दो हज़ार बीस में तो एग्जैक्टली नहीं मुझे पता, लेकिन इससे तो कम थी। इक्कीस में तो डेढ़ सौ से दो सौ के बीच में कुछ थी, और जो बाईस वाला है उसमें भी दो सौ तिरपन वैकेंसीज़ थी, two fifty three twenty twenty two में।
अभी देख लीजिए 2023 में 322 वैकेंसीज निकली हैं, 300 प्लस वैकेंसीज निकलना मतलब UPSC CAPF में वो ज़्यादा वैकेंसीज हैं। और देखिए जो आपकी फर्स्ट प्रेफरेंस होती है CISF यानी कि सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स, उसमें ही सबसे ज़्यादा हैं 91, जो प्रेफर जो सबसे ज़्यादा प्रेफरेबल पोस्ट होती है। सबसे ज़्यादा यूजुअली होती थी CRPF में। होता क्या था, जब भी वैकेंसीज ज़्यादा निकलती हैं, जैसे 2018 में ज़्यादा वैकेंसीज निकली थी सबसे ज़्यादा CRPF में उन्होंने सबसे ज़्यादा रखी थी, और CRPF सबकी लीस्ट प्रेफरेंस होती है। इसमें सेकंड लास्ट सबसे अगर हम देखें तो कम वैकेंसीज है, सबसे कम आपकी SSB में, सशस्त्र सीमा बल में, CRPF में 55 वैकेंसीज है। तो अगर हम देखें तो किसी एक में ऐसा नहीं बहुत ज़्यादा, किसी एक में बहुत कम है, सब में अगर हम देखें तो इक्वल डिवीजन है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि CISF में सबसे ज़्यादा इतनी वैकेंसीज CISF में, आप मुझे तो लगता है कि 2019 में भी नहीं आएंगे, शायद 2018 में भी CISF में इतनी वैकेंसीज नहीं थी, दो हज़ार अठारह में भी। तो CISF जिनको चाहिए, जो कि ऑलमोस्ट सबको चाहिए, ठीक है, तो उनके लिए सबसे बेस्ट। बाकी अभी आपको ये प्रेफरेंस वगैरह नहीं भरना होगा, जब आप डैफ भरेंगे अपना डिटेल्ड एप्लीकेशन फॉर्म, जब आप अपना एग्ज़ाम क्लियर कर लेंगे तब आपको डैफ भरना होगा, तब कहीं जाके आपको ये प्रेफरेंस भरना होगा। तो उसके रिगार्डिंग अभी आप चिंता मत करिए, पेपर के रिगार्डिंग चिंता करिए। अगर वो निकल जाएगा तो फिर सारी चीज़ें, क्योंकि अगर उसमें आपका अच्छा स्कोर आ गया तो उसके बाद आपका ये पेपर क्लियर हो गया, मतलब आपका 90% काम हो गया, ठीक है। उसके बाद तो आपका इंटरव्यू और देन फाइनल मेरिट लिस्ट है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और अब तो ऐसा भी है कि भाई अगर आप फाइनल में नहीं भी होते हो तो बाकी कुछ जॉब्स के लिए आपको इंटरव्यू कॉल भेजा जाएगा। खैर उस सबको आपको नहीं सोचना है, अभी मेन टारगेट होना चाहिए clearing the CAPF exam that too. और जो पेपर वन की अगर मैं बात करूँ, पेपर वन का, तो विद अ गुड स्कोर, ठीक है। गुड स्कोर कितना होता है पेपर वन में? पेपर वन में जैसे कि अगर काफ़ी सारे स्टूडेंट्स पूछते हैं कि सर कितना स्कोर कर लें कि हम सेफ फील कर सकते हैं, तो 140 प्लस में आप सेफ फील कर सकते हो। लेकिन एकदम ही सेफ फील करना है कि भाई अब तो भाई चाहे इंटरव्यू भी जितना बेकार हो जाए तो देखो उतना तो कुछ एक सेट डिफाइंड पैरामीटर बताना मुश्किल है, क्योंकि पेपर टू पे भी डिटरमाइन होता है। लेकिन हाँ ये बोला जा सकता है कि आप 150 के अराउंड अगर पेपर वन में लाते हो, ठीक है, 90 प्लस के अराउंड आप ले आते हो पेपर टू में, ठीक है, और जो कि बिल्कुल पॉसिबल है, ठीक है। अब बस आपको पेपर कंप्लीट करना है विद ज़्यादा कोई ब्लंडर नहीं करना, थोड़ा बहुत आपको बस इंप्रूव कर देना, 90 प्लस आराम से आ जाएगा, ठीक है, 150 90। और वही है आपका जो इंटरव्यू है वहाँ पे भी अगर आप 85 प्लस ले आते हो तो मेरे अकॉर्डिंग, क्योंकि पेपर का इतना भी ज़्यादा लेवल वेरिएट नहीं होता है, 2018 में सबसे लोएस्ट कट ऑफ गई थी, 98 कट ऑफ गई थी, क्योंकि वैकेंसीज ज़्यादा थी, 400 प्लस वैकेंसीज थी और पेपर भी बहुत टफ था। तो वैसा पेपर तो अभी तक नहीं आया है, बाकी तो कुछ कहा नहीं जा सकता, यूपीएससी आपका होता ही अनएक्सपेक्टेड है। लेकिन हाँ ये है कि आपके, लेकिन अभी आपको दिमाग में बहुत ज़्यादा नंबर्स गेम नहीं खेलने, नहीं तो आप नंबर्स को कैलकुलेट करते रहेंगे कि इतना इतना इसमें उतना आ जाएगा, उसमें इतना आ जाएगा, और कितना भी नहीं आएगा, ध्यान रखना। तो मेन अभी क्या कौन सा गेम खेलना है, मेन अभी <clears throat> जो चीज़ पढ़ रहे हो सिर्फ उस पर फोकस करो, वो उस पर फोकस करोगे नंबर अपने आप चढ़ेगा, ठीक है। तो अभी ज़्यादा नंबर्स का गेम नहीं खेलना है आपको। फिर अगर बात करें एज लिमिट की, तो एज लिमिट है आपका 20 से लेके 25, मिनिमम 20 है और मैक्सिमम 25 है। ये है सिर्फ जनरल कैटेगरी के लिए, ठीक है। ओबीसी की अगर बात करें तो 3 साल का रिलैक्सेशन मिला हुआ है, और एससी एसटी की अगर बात करें शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब तो मैक्सिमम 5 साल का रिलैक्सेशन मिला हुआ है। और एग्जैक्ट अगर बात करें कहाँ से कैलकुलेट किया जाएगा तो 1 अगस्त 2003 के बाद आपका जन्म नहीं होना चाहिए और 2 अगस्त उन्नीस सौ अंठानवे के पहले आपका जन्म नहीं होना चाहिए। ये है एज लिमिट का आपका पूरा क्राइटेरिया, ठीक है। तो सिर्फ ओबीसी को रिलैक्सेशन मिला 3 साल का और एससी एसटी को, और हाँ इसमें ईडब्ल्यूएस को कोई रिलैक्सेशन नहीं, ध्यान रखना, ठीक है, कि इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन है तो उसमें पेपर में आपको जो कट ऑफ होगा उसमें फ़ायदा मिलेगा, यहाँ पे एज रिलैक्सेशन आपको नहीं मिलेगा, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, बाकी सेंटर्स मैंने दिखाई दिए, दिल्ली लखनऊ ये सब हैं, जैसे कि जैसे मैं कानपुर से हूँ तो कानपुर में सेंटर नहीं है, ठीक है। यूपीएससी का देख लेना, वहाँ पे लिखा हुआ है। बाकी तो आप जब फॉर्म फिल करोगे तो वहाँ पे प्रेफरेंस पूछेगा, लेकिन मेरा यही मानना है वैसे तो जैसे बाकी जो एग्ज़ाम्स होते हैं तो उसमें तो तुरंत फिल हो जाती हैं, जो जैसे आपको दिल्ली चाहिए तो दिल्ली सबसे पहले फिल हो जाता है, तो जल्दी फिल करना चाहिए एडवाइस दिया जाता है। बट सी ए पी एफ में उतना ज़्यादा खैर क्योंकि एज लिमिट है ना 20 से 25, उतना ज़्यादा जैसे सिविल सर्विसेज वगैरह में बहुत ज़्यादा लिमिट है तो उसकी वजह से नंबर ऑफ फॉर्म्स ज़्यादा आते हैं। तो फिर भी यही एडवाइस करूँगा कि अगर आपको अपना भी दिल्ली ही चाहिए ऐसा कुछ तो शुरू के शुरू वाले पहले हफ्ते में भर देना, आराम से मिल जाएगा, ठीक है। मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात कर लेते हैं तो ग्रेजुएट हो आप, क्या अपीयरिंग वाले इसका भर सकते हैं? बिल्कुल अपीयरिंग वाले भर सकते हैं। सर डिग्री हमारी तब तक नहीं आएगी, अब तक नहीं आएगी, कब तक चाहिए डिग्री? डिग्री चाहिए आपकी इंटरव्यू में। अगर आपके पास फिज़िकल जाते हैं, फिज़िकल्स में जब देने जाते हैं तो डैफ लगता है, प्लस अगर आप वहाँ पे प्रोविजनल मार्कशीट भी रहती है आपके पास, जो कि आई थिंक तब तक तो आ ही जाती है। आपका फिज़िकल कब तक होगा ये मान के चलिए, फिज़िकल अक्टूबर से तो से तो पहले नहीं होने वाला। ये मान लो कि फिज़िकल आपका दिसंबर में, नवंबर दिसंबर में जाएगा, दिसंबर के तकरीबन, तब तक प्रोविजनल तो आ ही जाएगी, ठीक है। और प्रोविजनल दिखा दो, नहीं भी आती है तो भी मार्कशीट से भी काम चल जाता है फिज़िकल में। वो बहुत ही लीनियंट होते हैं वहाँ पे, जहाँ पे भी चाहे आपका एसएसबी में पढ़े चाहे सीआईएसएफ में, मेरा सीआईएसएफ में पढ़ चुका है, मेरा एसएसबी में पढ़ चुका है, दोनों जगह काफ़ी लीनियंट, ठीक है। तो इतना उसका आपको टेंशन नहीं लेना, लेकिन अगर इंटरव्यू में नहीं हुआ तो फिर टेंशन लेना पड़ेगा, और तब तक तो यार सबका आ ही जाता है, ठीक है। तो उसका आपको चिंता नहीं करना है, अपीयरिंग है, बिल्कुल आप फॉर्म भर सकते हैं, बस 20 से 25 के बीच में हो। इसमें फॉर्म फीस कितनी है, तो फॉर्म फीस है 200 रुपया, और एस सी एस टी और फीमेल कैंडिडेट को यहाँ पे एक और रुपया नहीं देना है, ज़ीरो रुपीज़, ठीक है। यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ female candidates and candidates belonging to S Cs and S Ts are not required to pay any fee, clear. Form को थोड़ा ध्यान से भरिएगा। और फॉर्म फिलिंग है आपका the this window will remain, अच्छा, अगर आपको करेक्शन वगैरह करना है तो सत्रह मई से तेईस मई के बीच में कर सकते हैं, लेकिन उसका आपको वो नहीं होना चाहिए, करेक्शन कर सकते हैं। आप ढंग से फॉर्म भरिएगा, ठीक है, ताकि कोई भी प्रॉब्लम ना आए। और बाकी लास्ट डेट है आपका सिक्सटीन्थ में, है ना, तो आराम से आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। बाकी अगर कोई प्रॉब्लम आता है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। बाकी फिजिकल स्टैंडर्ड्स हैं, फिजिकल स्टैंडर्ड्स देख लीजिए। फिजिकल स्टैंडर्ड तो नहीं बोलेंगे, ये फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट में होता है। स्टैंडर्ड में तो चलो तो यहाँ पे देख लो, सौ मीटर का आपका रेस होता है सोलह सेकंड में, ये मेल्स के लिए आठ सौ मीटर बहुत आसान होता है, ठीक है, बिल्कुल। <laughs> ये मान के चलिए कि अगर जैसे बुलाए जाते हैं आपके तीस लोग फिजिकल्स में, तो उसमें दस तो मतलब कुछ तो स्टैंडर्ड में निकल जाते हैं। स्टैंडर्ड मतलब चेस्ट का चाहिए होता है, ठीक है, चेस्ट में फाइव सेंटीमीटर का एक्सपेंशन चाहिए होता है। मुझे एग्जैक्टली तो याद नहीं आ रहा वो कितना, आई थिंक सेवेंटी नाइन से एट्टी फोर या सॉरी सेवेंटी एट से एट्टी थ्री होना चाहिए, ऐसा कुछ रहता है, ठीक है, अठहत्तर से तिरासी, तो अठहत्तर से तिरासी रहता है उसमें चेस्ट का, वो तो हो जाएगा, वो तो कोई दिक्कत नहीं। बस हाइट का थोड़ा सा देखिएगा, अगर हाइट आपकी नहीं है उतनी तो फिर आप वहाँ पे दिक्कत है। वन सिक्सटी फाइव सेंटीमीटर ये मेल कैंडिडेट्स के लिए हाइट है, एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए। अगर आप यहाँ पे घर में नापते हैं वन सिक्सटी थ्री तक निकल के आता है तो फॉर्म मत भरिएगा, बस मैं इतना ही कहना चाहूँगा, क्योंकि वहाँ पे या तो उतनी आएगी या तो एक सेंटीमीटर कम ही आएगी, ठीक है। ये सोचेंगे एक सौ तिरसठ से एक सौ वहाँ पे पैंसठ हो जाएगी, काफ़ी मुश्किल है, ठीक है। तो अगर एक सौ चौंसठ है तो मैं कुछ नहीं बोल रहा हूँ, तुम पे डिपेंड करता है, एक सौ पैंसठ है वो तुम पे डिपेंड करता है, लेकिन एक सौ तिरसठ है उससे नीचे है तो फिर मत भरिएगा मेरे अकॉर्डिंग, क्योंकि वहाँ पे उससे ज़्यादा जितना आप घर में ढंग से उसको एक्यूरेटली नाप लीजिए, अगर उससे ज़्यादा वहाँ पे नहीं निकलेगा, ठीक है। और क्योंकि मैंने लोगों को देखा है निकलते हुए इसलिए मैं बता रहा हूँ। तो सौ मीटर का सोलह सेकंड, आठ सौ मीटर तीन मिनट पैंतालीस सेकंड, लॉन्ग जंप साढ़े तीन मीटर है, तीन चांस मिलेंगे, ठीक है। हमारे एस एस बी सेंटर में जब गया था मैं तो वहाँ पे पाँच <laughs> चांस दिए थे। अब ये मत सोचना पाँच देते हैं वो, क्योंकि उस दिन धूप बहुत ज़्यादा थी और दूसरा कारण ये भी है, पता नहीं क्या कारण था, लेकिन वो लोग काफ़ी लीनियंट थे, बस ये है। लेकिन कहीं कहीं पे, मतलब कहीं कहीं पे ज़्यादा, कहीं पे भी तीन के बाद चांस नहीं देते हैं। मैं जैसे होता है, मैं सी एस एफ पे दे चुका हूँ तो वहाँ पे तीन के बाद नहीं दिया था। शॉर्ट पुट में सिर्फ, हाँ शॉर्ट पुट में भी भाई साहब तीन चांसेस कर दिए। शॉर्ट पुट में तीन चांस अभी तक सिर्फ और सिर्फ अभी यही अभी मैंने देखा, अभी तक सिर्फ इसमें एक ही चांस होता था, और एक के बाद अगर आपका किसी का भी कुछ हो गया, जैसे एक बार किया तो सब कुछ वहाँ आपने जितना पेपर वन में चाहे आप एक सौ अस्सी नंबर लाए हों, पेपर टू में आपके चाहे जितने हों, अगर आपका एक लाइन ऐसे होता है, ठीक है, गलती से जैसे आप फेंक रहे हो गोला और गलती से अगर वहीं गिर गया या फिर थोड़ा लाइन के पहले गिर गया, ठीक है, या फिर आप फेंकने के बाद लाइन को इधर से क्रॉस कर दिए, गए आप सर, गए। सी एस एफ में जब देने गया था मैं तो वहाँ पे तो दूसरा एक बंदे को दूसरा चांस दे दिया था, लेकिन वो जैसे ना होता है वो एक्सेप्शनल है, ठीक है, वो तुम्हारी किस्मत कितनी अच्छी है उस पर डिपेंड करता है, नहीं तो देते नहीं हैं। जैसे एस एस बी में भी दिया नहीं था, तुरंत आउट किया था। अभी इसी वजह से आई थिंक इन लोगों ने कर दिया तीन चांस, ताकि बहुत सारे जो एस्पिरेंट्स बाहर हो जाते हैं, उस बहुत सारे तो नहीं बोलेंगे लेकिन कुछ एस्पिरेंट बाहर हो जाते हैं सिर्फ किस वजह से कि भाई जैसे उन्होंने फेंका और आगे से निकल गया, तो एटलीस्ट तीन चांस तो भाई इसमें तो कोई बाहर होने वाला ही नहीं है, ये बात तो है। और ये शॉर्ट पुट फीमेल्स के लिए नहीं होता है, ठीक है। चलो भाई, तो ये एक अच्छा काम किया। बाकी पेपर यार मेन है, पेपर वन मेन है, मैं आपको पहले बता चुका हूँ। पेपर वन आपको कॉन्फिडेंस देगा उस शाम को जिस दिन आप एग्ज़ाम दे के आएंगे उस दिन आपको काफ़ी सुकून देगा जब आप शाम को आंसर की मिलाएंगे बैठ के। पेपर टू में तो पता नहीं चलता, अगर पेपर टू को बस कंप्लीट करना है, हाथ रुकना नहीं चाहिए आखिर तक, बस ये है। पेपर टू जैसे जैसे कंप्लीट करना है वो कैसे करना है वो सारी चीज़ें तो आपको बताऊंगा ही, कैसे टाइमिंग सेट करना है वो आ जाएगा आपका, चिंता मत करो उसका। बट अभी पेपर वन पे फोकस करो, ठीक है। बाकी कुछ प्रॉब्लम है तो कमेंट बताओ। बाकी नोटिफिकेशन वगैरह सब जो पढ़ना है वगैरह आई का ये थोड़ा सा देख लो, six by six six by nine वगैरह, ठीक है, देख लो कितना क्या है, है ना। और ये हाइट का देख सकते हैं, विमेन के लिए, फीमेल के लिए वन फिफ्टी सेवन सेंटीमीटर। वेट का भी हो जाएगा, चिंता ना करो, है ना, आराम से बाद में हो जाएगा, टाइम मिलता है, ठीक है। चलो भाई, धन्यवाद।